हेलो स्टूडेंट्स, मैं राकेश कुमार यादव, मैं आज आपके लिए Math के कुछ क्वेश्चन लेकर आया हूं जो रेलवे और ssc exams के लिए महत्वपूर्ण है। देखिए पहला क्वेश्चन, एक समबहुभुज के सभी अंतःकोणों का योग एवं बाह्य कोणों का योग का अनुपात चौबीस अनुपात एक है। बहुभुज की भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए। कितना है? चौबीस अनुपात एक, चौबीस अनुपात चौबीस अनुपात एक। तो ये हो जाएगा पहला समीकरण n minus two, n minus two कोष्टक एक सौ अस्सी बराबर चौबीस अक्ष, ये हो जाएगा पहला समीकरण। दूसरा समीकरण हो जाएगा तीन सौ साठ बटा एन बराबर अक्ष, ये हो जाएगा दूसरा समीकरण। तो समीकरण सेकंड का मान समीकरण फर्स्ट में रखने पर तो हो जाएगा एन माइनस टू एक सौ अस्सी बराबर चौबीस इंटू चौबीस इंटू तीन सौ साठ बटा एन, तो हो जाएगा एन कोष्टक एन माइनस दो बराबर फोर्टी एट, एन बराबर एट, आठ भुजा। आगे देखिए दूसरा क्वेश्चन, एक चतुर्भुज के चारों कोणों का अनुपात दो अनुपात पांच अनुपात सात अनुपात दस है, तो चतुर्भुज के सबसे बड़े कोण और सबसे छोटे कोण का अंतर अनुपात कितना है? दो अनुपात पांच अनुपात सात अनुपात दस। तो ये हो जाएगा अनुपात को योग दस और सात सत्रह, सत्रह और सात चौबीस। तो चतुर्भुज के सभी कोणों का योग होता है तीन सौ, चतुर्भुज के सभी कोणों का कोणों का योग होता है तीन सौ साठ डिग्री बटा बटा चौबीस, तो ये हो जाएगा पंद्रह एक का मान। तो सबसे बड़ा कोण तो दस से इंटू पंद्रह माइनस दो इंटू पंद्रह, तो एक सौ पचास माइनस पंद्रह दूना तीस, एक सौ बीस डिग्री अंतर आ गया। आगे देखिए तीसरा क्वेश्चन, अठारह और चौवन का तृतीय अनुपाती ज्ञात कीजिए। तो तृतीय अनुपाती होता है ए व बी, ए व बी का, ए व बी का तृतीय अनुपाती, तृतीय अनुपाती ए व बी का तृतीय अनुपाती हो जाएगा बी स्क्वायर बटा ए। तो बी का मान चौवन इंटू चौवन बटा ए का मान अठारह, ये चला जाएगा इससे तीन बार, चौवन इंटू तीन एक सौ बासठ। आगे देखिए चौथा क्वेश्चन।
माइनस अड़तालीस, माइनस अड़तालीस भाग बड़ा कोष्ट भाग कोष्टक चार इंटू छोटा कोष्टक छः माइनस पाँच प्लस वन छोटा कोष्टक बंद, फिर बड़ा कोष्टक बंद भाग ये हो जाएगा चौबीस, तो ये हो जाएगा माइनस का अड़तालीस भाग अड़तालीस भाग छः और एक सात, सात में से पाँच चला गया दो, तो चार दूनी आठ भाग चौबीस, तो हो जाएगा माइनस का अड़तालीस इंटू एक बटा आठ इंटू एक बटा चौबीस, तो चौबीस से चला जाएगा दो बार माइनस माइनस का दो बटा आठ, तो हो जाएगा माइनस का एक बटा चार। आगे देखिए पांचवा क्वेश्चन स्टूडेंट्स, मुन्नार के पास एक ट्रेवल कंपनी में तीन सीटर कार का तीन, तीन चार सीटर कार और दो आठ सीटर मैक्स कोच है। तीन, तीन चार सीटर, तो तीन इंटू चार सीटर और दो, दो इंटू आठ सीटर मैक्स कोच है। कार के एक राउंड ट्रिप के लिए प्रत्येक यात्री से पच्चीस हुए, मैक्स कार के लिए बीस, तो पच्चीस, तो चार तीन बारह सीट इंटू पच्चीस, बारह इंटू पच्चीस, तीन सौ किराया तो पहले का हो गया। दूसरे वाले का आठ दूनी सोलह इंटू बीस रुपए की दर से तीन सौ बीस किराया उसका हो गया। औसतन कमाई कितनी होती है? औसतन कमाई हो जाएगी, औसतन कमाई, औसतन कमाई हो जाएगी तीन सौ और तीन सौ और तीन सौ बीस, छह सौ बीस पूरी कमाई हो गई, छह सौ बीस। और कार कितनी हो गई? तीन और दो पाँच कार, छह सौ बीस बटा पाँच, छह सौ बीस बटा पाँच, एक सौ चौबीस रुपया। आगे देखिए छठवां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, सौ किलोमीटर प्रति आवर की चाल से चल रही एक 250 मीटर लंबी रेलगाड़ी सम्मुख दिशा से बासठ किलोमीटर प्रति चाल से आने वाली दूसरी रेलगाड़ी को 10 सेकंड में पार कर जाती है। दूसरी रेलगाड़ी की लंबाई, तो दूसरी रेलगाड़ी की लंबाई 100 किलोमीटर प्रति घंटा और बासठ किलोमीटर प्रति घंटा, 100 और बासठ, सौ और बासठ चाल इसके अंदर चाल जुड़ जाएगी, तो 100 प्लस बासठ बराबर एक सौ बासठ किलोमीटर प्रति आवर। एक सौ बासठ को पाँच, पाँच बटा अठारह से भाग देना है, एक सौ बासठ में पाँच बटा अठारह से भाग देना है और दस से मल्टीप्लाई करना है, तो ये चला जाएगा छः से, छः ती अठारह, छः ती अठारह और छः दूनी बारह और छः सात तो बयालीस, तीन से चला जाएगा नौ बार, नौ पंजे पैंतालीस इंटू दस, तो चार सौ पचास मीटर की दूरी तय करेगी। चार सौ पचास माइनस दो सौ पचास तो एक रेलगाड़ी की हो जाएगी, तो चार सौ पचास में से दो सौ पचास चला जाएगा तो दूसरी की लंबाई दो सौ मीटर। आगे देखिए स्टूडेंट सातवां क्वेश्चन, सरल कीजिए रूट सात सौ उनतीस माइनस रूट चार सौ, तो रूट सात सौ उनतीस माइनस रूट चार सौ, तो सात सौ उनतीस होता है सत्ताईस का माइनस चार सौ होता है बीस का, सत्ताईस माइनस बीस सात। आगे देखिए स्टूडेंट्स आठवां क्वेश्चन, एक रेलगाड़ी उत्तर से दक्षिण की ओर चल रही है, यह समान दिशा में दो किलोमीटर प्रति घंटा और चार किलोमीटर प्रति घंटे चल रहे राज और माथुर को नौ और दस सेकंड में पार करती है। दस प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर कोई धनराशि कितने समय में स्वयं की दोगुनी हो जाएगी? तो स्वयं की दोगुनी मतलब सौ से कितना हो जाना चाहिए? दो सौ। तो कितनी बढ़ेगी? सौ बढ़ेगी। दस प्रतिशत, तो सौ का दस प्रतिशत बटा मतलब एक साल का दस प्रतिशत, एक साल का दस बढ़ रहा है तो सौ कितने साल में बढ़ेगा? जीरो से जीरो, दस साल में। धन्यवाद स्टूडेंट्स, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ज्यादा से ज्यादा।